Hello everyone, welcome to EduTap. जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए फाउंडेशन सीरीज लेकर आई हूँ फॉर आरबीडब्ल्यूएम कंपोनेंट, जिसमें हम इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं और साथ के साथ ये भी देखते हैं कि प्रीवियस ईयर में किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे या और आने वाले एग्जाम में हमें किस तरीके का क्वेश्चन इसमें देखने को मिल सकता है। ये मेरा फाउंडेशन सीरीज हर ऑल्टरनेट डे सुबह के नौ बजे आता है, तो जिन लोगों को भी लगता है कि ये सीरीज उनके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है वो जल्दी से जाए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उनको इसका टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज मैं यहाँ पर आपके लिए मॉड्यूल ए का चैप्टर टू लेकर आई हूँ और इसी चैप्टर टू को हम अभी भी कंटिन्यू कर रहे हैं क्योंकि दो प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको दो डिफरेंट अप्रोचेस के बारे में बताया था। पहला हमारा अप्रोच था यहाँ पर स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट अप्रोच और दूसरा था हमारा यहाँ पे डिपार्टमेंटल अप्रोच। इन दोनों अप्रोचेस को मैंने काफी ज्यादा अच्छे से एग्जाम्पल के साथ आप लोगों को एक्सप्लेन किया है, तो जिन लोगों ने भी उस वीडियो को नहीं देखा है जल्दी से जाए और उस वीडियो को देखें क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चंस देखने को हर एग्जाम में मिलते हैं, तो आपको क्या करना है, जाना है और यहाँ पर इन दोनों को अप्रोचेस को देखना है कि किस तरीके से जो है रिटेल बैंकिंग जो है इस अप्रोचेस का यूज करती है टू मेंटेन their business और टू मेंटेन their customer. ठीक है, तो आज हम यहाँ पर तीसरा अप्रोच देखेंगे जो होता है इंटीग्रेटेड अप्रोच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि बैंक डिफरेंट अप्रोचेस को यूज करती है for their retail banking activity. Mainly यहाँ पर देखोगे कि तीन तरीके के जो है आपको अप्रोचेस दिखते हैं। पहला होता है स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट अप्रोच, दूसरा होता है डिपार्टमेंटल अप्रोच एंड तीसरा है हमारा इंटीग्रेटेड अप्रोच। इन दोनों को हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। आज हम यहाँ पर देखेंगे कि इंटीग्रेटेड अप्रोच क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इंटीग्रेटेड का क्या मतलब होता है, अगर मैं हिंदी में आपको बताऊं तो इंटीग्रेटेड का मतलब होता है एकत्रित करना, इंटीग्रेट करना, यूनाइट करना किसी चीज को, राइट। तो ये वही, ये जो अप्रोच है ये यहाँ पर इसी के बारे में बात करता है। तो चलिए इसका डेफिनेशन देखते हैं। इसमें लिखा है कि ये कंबाइन करते हैं सारे सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स को एंड अडॉप्ट करते हैं कोहेसिव अप्रोच को। इसका मतलब समझिए, यहाँ पर जो है सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स क्या हो सकते हैं, जैसे कि मान लो आपका बिजनेस है, ठीक है, तो बिजनेस के आपके जितने भी पार्ट्स हैं, पार्ट्स में आ गए, जैसे आपका मनी हो गया, आपके लोग हो गए, आपके ऑपरेशंस हो गए, तो ये जितने भी पार्ट्स है इन सबको रादर देन सेपरेटली एक बिजनेस यूनिट में ट्रीट करने से अच्छा है इन सभी को एक जगह कंबाइन कर दो, यूनाइट कर दो। इससे क्या होगा, इससे जो है हमारा काम करने का जो पैटर्न होगा वो काफी ज्यादा स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। तो इसका यही मतलब होता है कि जितने भी आपके बिजनेस के पार्ट्स हैं उन सभी को यहाँ पर एक साथ क्या करो, कंबाइन कर दो। कोहेसिव का क्या मतलब होता है? कोहेसिव का मतलब होता है जोड़ना, ऐड करना। तो यहाँ पर इन सबको एक साथ क्या कर दो, दो जोड़ दो, एक साथ इकट्ठा कर दो इसको, है ना। तो अब इसको हम बैंकिंग के टर्म से समझेंगे। जैसे कि मान लो हमारे बैंक में क्या-क्या होता है, हमारे बैंक में प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज होते हैं, राइट। हमारा यहाँ पर डिफरेंट डिलीवरी चैनल्स होते हैं। उसके अलावा आप देखोगे तो यहाँ पे आपको प्रोसेसेस होते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके के, और यहाँ पर टेक्नोलॉजी होती है, राइट। तो यहाँ पर इंटीग्रेटेड का क्या मतलब है कि जितने भी आपके, अ, प्रोडक्ट्स हैं, डिलीवरी चैनल है, प्रोसेस है, सबको क्या करो, एक जगह यहाँ पर इंटीग्रेट कर दो, यानी कि एक जगह इसको यूनाइट कर दो, एक सिस्टम बना दो, यूनिफाइड यहाँ पर एक सिस्टम बना दो जहाँ पे ये सारी चीजें एक जगह ही आपको मिल जाए। इससे क्या होगा, इससे जो आपका बिजनेस होगा स्मूथली रन करेगा और साथ के साथ जो है ये काफी ज्यादा आपके कस्टमर के एक्सपीरियंस को इनहेंस करेगा। तो चलिए यहाँ पर इसको समझते हैं कि यहाँ पर जो मेन, अ, इंटीग्रेटेड अप्रोच का जो है ऑब्जेक्टिव क्या होता है। देखिए इंटीग्रेटेड अप्रोच का बड़ा ही क्लियर यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है। इसके दो ऑब्जेक्टिव है कि पहला तो होता है कि प्रॉफिटेबिलिटी को क्या करना, इंक्रीज करना। तो यहाँ पर किसी भी बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर आप क्या करते हो, इंटीग्रेटेड अप्रोच का यूज करते हो। या यहाँ पर किस तरीके से जो है आप अपने रिस्क को रिड्यूस कर सकते हो। तो इनका ये यहाँ पर दो ऑब्जेक्टिव होता है कि बिजनेस के प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज करना और उसके जो रिस्क होते हैं बिजनेसेस के उसको यहाँ पर रिड्यूस करना। तो जनरली आप देखोगे कि ये जो इंटीग्रेटेड अप्रोच होता है ना वो एडॉप्ट किया जाता है स्मॉल बिजनेसेस के द्वारा और आपके स्मॉल जो फाइनेंस बैंक होते हैं, ठीक है, वो भी इस अप्रोच का यूज करते हैं। और क्यों करते हैं, आपको पहले से ही पता है कि इंटीग्रेटेड अप्रोच के जो ऑब्जेक्टिव होते हैं इसकी वजह से जो है ये बैंक्स जो होती हैं इंटीग्रेटेड अप्रोच को यूज करती है, यानी कि अपने बिजनेस के प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए और अपने रिस्क को रिड्यूस करने के लिए। अब हम इसको एग्जाम्पल से समझेंगे कि किस तरीके से बैंक जो है रिड्यूस करती है अपने रिस्क को और अपने प्रॉफिटेबिलिटी को यहाँ पर इंक्रीज करती है। तो लेट्स टेक एन एग्जांपल कि कोई एक एक्स वाई जेड जो है बैंक है, ठीक है। अब इस बैंक के डिफरेंट प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज हैं, जैसे मान लो सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, आपका क्रेडिट कार्ड हो गया, लोन्स हो गए, लोन्स में आप ले लो पर्सनल लोन, एजुकेशन लोन, कोई भी लोन ले लो। तो ये जितने भी इनके प्रोडक्ट्स हैं, तो रेदर देन इसको आप डिवाइड करो किसी बिजनेस यूनिट में या एज पर देयर फंक्शन, आप यहाँ पर क्या करो, इन सबको एक जगह ही यूनिफाइड कर दो, एक यूनिफाइड इंटीग्रेटेड सिस्टम बना दो। इससे क्या होगा, इससे काफी ज्यादा जो है आसान हो जाएगा डिसीजन लेना कि कौन, कौन सा कस्टमर है हमारा जो किस तरीके के प्रोडक्ट्स को ज्यादा प्रीफर करता है, तो उसको हम उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारा जो, अ, कस्टमर के लिए जो एक्सपीरियंस होता है ये काफी ज्यादा यहाँ पर बेटर देखने को मिलता है। जैसे मान लो कि कोई एक कस्टमर है, वो यहाँ पर लोन लेने को आया, ठीक है, उसने लोन के लिए अप्लाई किया। अब यहाँ पर बैंक क्या करेगी, बैंक के पास एक यूनिफाइड इंटीग्रेटेड सिस्टम है। अब इस सिस्टम में वो जाकर इजीली जो है कस्टमर्स के हिस्ट्री को चेक कर सकती है, उसके सेविंग, अ, अकाउंट का हिस्ट्री चेक कर सकती है, वो कितना क्रेडिट कार्ड यूज किया है, ठीक है, उसके यूजेस को चेक कर सकती है, किस तरीके का एफडी उसने लिया है, ये सारे इंफॉर्मेशन जो है यहाँ से वो क्विकली देख सकता है। यानी कि जो एक कस्टमर का कॉम्प्रिहेंसिव डेटा होता है, यहाँ पर अगर इंटीग्रेटेड सिस्टम है बैंक में तो वो यहाँ पर उनके कॉम्प्रिहेंसिव डेटा को इजिली जो है देख पाएँगे। और जिससे क्या होगा कि आपका जो लोन अप्रूवल का प्रोसेस होगा उसमें काफी ज्यादा जो है आपको इन्हेंसमेंट देखने को मिलेगी, आपका जो प्रोसेस होगा वो क्विकली होगा, स्पीड उसकी बढ़ जाएगी। तो ये जो है काफी ज्यादा इंटीग्रेटेड सिस्टम हेल्प करता है कोई भी जो प्रोसेस होता है उसको स्ट्रीमलाइन करने में, ठीक है। जैसे कि मान लो कि यहाँ पर अगर मेरी टेक्नोलॉजी और सिस्टम जो है इंटीग्रेटेड है, तो इसका पता है एक और बेनिफिट होता है कि आप यहाँ पर रियल टाइम में कस्टमर्स के डेटा को और साथ के साथ उसके जो ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको भी देख सकते हो। कैसे, इसको समझो। जब भी कोई कस्टमर विड्रॉवल करता है, जब भी कोई कस्टमर लोन के लिए अप्लाई करता है या कोई भी डिपॉजिट करता है, तो ये आपको जो है रियल टाइम में आपके प्लेटफॉर्म पे, आपके सिस्टम पे जो है आपको दिखाई देगा। और आप क्या करोगे, रियल टाइम में अपने कस्टमर्स के सारे डेटा को इजीली मैनेज कर पाते हो, जिससे एक आप क्विक डिसीजन ले सकते हो। क्विक जो है आपका एनालिटिक्स डेटा, कस्टमर्स रिलेटेड जो डेटा होते हैं वो सारे यहाँ पर आपको दिखाई देते हैं on a real time basis. अब इससे क्या होता है, अगर आप चीजों को रियल टाइम देख पाते हो तो आपके लिए आसान होता है कि किस कस्टमर को किस तरीके के जो है स्पेशलाइज्ड आप यहाँ पर ऑफर्स दे सकते हो। इससे क्या होगा, कस्टमर्स को काफी ज्यादा जो है यहाँ पर अच्छी सर्विस मिलेगी। और जैसे ही यहाँ पर बेटर सर्विस मिली और जैसे ही आपने कस्टमर्स को, अ, बेटर तरीके के प्रोडक्ट्स देना स्टार्ट किए, यहाँ पर ऑटोमेटिकली क्या होगा, आपका यहाँ पर बिजनेस जो है और ज्यादा ग्रो करने लगेगा। तो जितना ज्यादा बिजनेस ग्रो करेगा उतना ज्यादा आप पैसा कमाते हो। तो उससे क्या होता है, आपकी जो है प्रॉफिटेबिलिटी जो होती है बिजनेस की क्या होती है, वो इंक्रीज हो जाती है। साथ के साथ आप यहाँ पर ये देखोगे कि यहाँ पर रिस्क जो होता है ये कम हो जाता है।
जब सारी चीजें एक जगह पे है, यूनाइटेड है और आप जो है इसको एक्सेस कर सकते हो easily on a real time basis, तो यहाँ पर काफी कम चांसेस होते हैं कि यहाँ पर आपको एरर्स देखने को मिले। तो यहाँ पर रिस्क जो होता है काफी कम होता है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट जो, अ, टर्म्स और concept regarding the integrated approach, ठीक है। तो आई होप आपको ये इंटीग्रेटेड अप्रोच के बारे में समझ में आ गया होगा। तो चलिए इससे रिलेटेड जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसको देखते हैं। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था which of the following statements are correct regarding integrated business model. Option A था it is not used by small businesses. Statement B था it aims to have separate business lines. Statement C था it is used by big organizations. और स्टेटमेंट डी था it combines many socio economic aspects and a cohesive approach. क्या होगा इसका आंसर? अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि जो इंटीग्रेटेड अप्रोच है वो क्या करता है, जितने भी उसके सोशियो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स होते हैं उसको कंबाइन करता है और एक साथ जो है उसको जोड़कर फिर एक यूनिट और एक सिस्टम बनाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगी जिसका मुझे हर किसी से जवाब चाहिए कमेंट सेक्शन में। मैं चाहती हूं जो लोग भी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं वो सारे के सारे जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट करें, ताकि मुझे भी पता चले कि कौन से लोग हैं जो इतने ज्यादा सीरियस हैं एग्जाम को लेकर और उनके लिए मैं और अच्छे कॉन्सेप्ट जो है इजी कॉन्सेप्ट लेकर आऊं जो कि उनके लिए एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है मेरा यहाँ पर, what is the benefit of having unified business model in the integrated approach? पहला ऑप्शन है इंक्रीज्ड रिस्क, दूसरा है आपका हायर कॉस्ट, तीसरा है रिड्यूस्ड प्रॉफिटेबिलिटी एंड चौथा है इंक्रीज्ड प्रॉफिटेबिलिटी थ्रू स्केल। जिन लोगों ने भी मेरे ये यूट्यूब वीडियो को देखा होगा उनके लिए क्वेश्चन काफी ज्यादा आसान होगा, क्योंकि मैं बार-बार जो है आपको एक चीज बता रही थी इसमें कि, कि क्यों हम इंटीग्रेटेड अप्रोच का यूज करते हैं। तो आप सभी को क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाना है और एज यूजुअल आपको यहाँ पर कमेंट डालना है, आंसर्स बताने हैं, एक्टिवली पार्टिसिपेट करना है। और मैं आप लोगों को एक और चीज बताना चाहती हूँ कि मैंने जो ये फाउंडेशन सीरीज स्टार्ट किया था तो काफी लोगों ने मुझे अप्रिशिएट किया है और काफी लोग जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उन सभी को थैंक यू सो मच। जिन लोगों ने भी इतने सारे कमेंट्स किए हैं और जिन लोगों ने भी यहाँ पर आंसर्स दिए हैं, जी हाँ बिल्कुल आप सभी के आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन डी ही इसका आंसर था। मैंने डिपार्टमेंटल अप्रोच में एक क्वेश्चन पूछा था, उसका ये आंसर है। और आप लोग इसी तरीके से पढ़ाई करते रहो, मोटिवेटेड रहो और इसी तरीके से जो है हमारे वीडियोस को देखते रहो और अप्रिशिएट करते रहो। Thank you so much each and every one of you जो लोग एक्टिवली जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे, अ, पार्टिसिपेट करते हैं और हमारे वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं। तो चलिए इसी तरीके से आप लोग पढ़ाई करते रहिए। कोई भी इंक्वायरी चाहिए, इंक्वायरी रिलेटेड कोई क्वेरी पूछना है या फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कॉल कर सकते हो। दूसरा, आप हमें मेल भी कर सकते हो। कहाँ पे मेल करोगे आप? hello at the rate edutap.
dot co dot in पे। तो आप हमारे साथ इसी तरीके से जुड़े रहे और इसी तरीके से पढ़ाई करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.